नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप सभी का स्वागत है the next gen में। तो आज के वीडियो में मैं आप सभी को वीडियो एडिटिंग करना सिखाने वाला हूं अपने फ़ोन में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो एडिट करने के लिए हम लोग एक फ्री एप्लीकेशन का यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है वी एन, यानी कि व्लॉग नाउ. तो इसमें आपको वाटरमार्क भी देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि आप जब भी एक्सपोर्ट करेंगे अपने वीडियो को तो आपको वाटरमार्क नहीं दिखने वाला है। तो आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन में। तो चलिए आपको लेकर चलता हूं अपने फ़ोन के स्क्रीन पे।
हम लोग आ चुके हैं अपने फ़ोन में, तो जल्दी से हम लोग वी एन को डाउनलोड कर लेते हैं प्ले स्टोर से। तो सबसे पहले चले जाते हैं प्ले स्टोर में एंड यहाँ पर सर्च कर लेते हैं वी एन। तो देखिए पहला ही एप्लीकेशन आ गया है, तो आपको इसको डाउनलोड कर लेना है अपने फ़ोन में। तो देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो गया है, तो अभी हम लोग को इसे ओपन कर लेना है। तो ऐसा कुछ ऐप खुल जाएगा आपके सामने। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है नो प्रोजेक्ट्स, तो यहाँ पर आपको प्लस पे क्लिक करना है नीचे की तरफ एंड यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट्स पे क्लिक कर देना है। तो अब आपको कोई भी एक वीडियो को चूज़ कर लेना है जिसे आपको एडिट करना है। तो मैं इस वीडियो को एडिट करने वाला हूँ, तो इस पर क्लिक करूँगा एक बार। उसके बाद देखिए नीचे की तरफ एरो का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दूँगा। एंड अब देखिए प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गया है। तो ये आपके फ़ोन के सीपीयू पे डिपेंड करता है कि वो कितना फास्ट प्रोसेसिंग कर सकता है। तो देखिए यहाँ पर प्रोसेसिंग कंप्लीट होने वाला है। तो देखिए यहाँ पर प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए कुछ ऐसा खुलकर आ जाएगा। अब अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर देखिए टेम्पलेट्स लिखा हुआ है, फिल्टर्स लिखा हुआ है, स्पीड लिखा हुआ है, स्प्लिट लिखा हुआ है, ट्रिम, ऐसे ही बहुत सारे ऑप्शंस है यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं वीडियो को स्प्लिट करना दिखा दे रहा हूँ। तो अगर आपको वीडियो को स्प्लिट करना है तो आप यहाँ पर सिंपली ऐसे स्लाइड करिए एंड जहाँ से आपको स्प्लिट करना है वहाँ पर जाकर छोड़ दीजिए। अब देखिए यहाँ पर नीचे स्प्लिट लिखा हुआ है एंड एक सीजर का आइकन बना हुआ है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पर ये एक वीडियो दो पार्ट में डिवाइड हो चुका है। तो इसके पहले वाले पार्ट का मेरा को कोई काम नहीं है, यानी कि इस क्लिप का मेरा कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं इस क्लिप पे क्लिक करूँगा। उसके बाद देखिए आ रहा है डिलीट का ऑप्शन, तो यहाँ पर मैं क्लिक करके डिलीट कर दूंगा उस क्लिप को। एंड आप यहाँ पर ट्रिम टूल का भी यूज़ कर सकते थे वीडियो ट्रिम करने के लिए। तो देखिए यहाँ पर, तो यहाँ से देखिए आपको सिलेक्ट करना पड़ता कि कौन सा सेक्शन आपको चाहिए। तो ये थोड़ा एक्यूरेटली आपको करना पड़ता एंड अगर आप सही से नहीं कर पाएंगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसलिए मैं ज़्यादातर प्रेफर करता हूँ स्प्लिट टूल को यूज़ करने का। अब देखिए नीचे की तरफ एक और टूल है जिसका नाम है फ़िल्टर। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे फ़िल्टर्स आ जाएंगे। तो आप एक एक करके चेक कर लीजिए कि कौन से वीडियो में कौन सा फ़िल्टर आपका अच्छा लग रहा है। तो मेरे को ये फ़िल्टर अच्छा लग रहा है बट इसका इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे कम कर दूँगा। तो यहाँ पर मैं इसको 25 पे ला कर रख दूँगा। तो देखिए यहाँ पर आपके वीडियो में पूरा फ़िल्टर ऐड हो चुका है अच्छी तरीके से।
तो अभी इंटेंसिटी परफेक्ट है तो मैं ये ऐसे ही छोड़ दूँगा। अब यहाँ पर देखिए म्यूज़िक का आइकन दिख रहा होगा, तो अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए म्यूज़िक इफेक्ट रिकॉर्ड, तो ये तीन ऑप्शंस खुल जाएंगे आपके सामने। तो अगर आप चाहें तो इस वीडियो के साउंड को बंद कर सकते हैं, यानी कि म्यूट कर सकते हैं। तो अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका वीडियो म्यूट हो जाएगा। एंड अगर आप बाहर से कोई भी एक ऑडियो लाना चाहे, म्यूज़िक लाना चाहे तो आप ला सकते हैं, और नहीं तो आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है म्यूज़िक वाले आइकन में। उसके बाद देखिए म्यूज़िक अगर ऐड करना है तो आपको म्यूज़िक पे क्लिक कर देना है। एंड अगर आपको कुछ इफेक्ट्स डालना है तो आप इफेक्ट में क्लिक कर दीजिए। एंड अगर आपको रिकॉर्ड करना है कुछ भी तो आप रिकॉर्ड पे क्लिक कर दीजिए। तो मैं सबसे पहले म्यूज़िक पे क्लिक करके दिखा देता हूँ आपको। तो म्यूज़िक पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जितने म्यूज़िक्स होंगे सब आ जाएंगे। एंड अगर आपको किसी भी वीडियो का ऑडियो को यूज़ करना है तो आप सिंपली प्लस पे क्लिक करिए। उसके बाद आप एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो पे क्लिक करके किसी भी वीडियो के ऑडियो को एक्सट्रैक्ट करके अपने वीडियो में लगा सकते हैं। तो मैं अभी के लिए इसे बैक कर दे रहा हूँ क्योंकि मेरे को कोई भी म्यूज़िक या फिर कोई भी ऑडियो का ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको रिकॉर्ड वाला बता देता हूँ। तो अगर आपके फ़ोन में किसी भी तरह का ऑडियो नहीं है तो आप यहाँ पर रिकॉर्ड पे क्लिक करके अलाउ कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर रेड बटन दिख रहा है तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाए। एंड यहाँ पर टिक पे क्लिक कर दीजिए तो आपका यहाँ पर ऑडियो ऐड हो जाएगा। तो मेरा ऑडियो वीडियो में ही है तो मैं अभी इस ऑडियो को डिलीट कर देता हूँ। तो डिलीट करने के लिए आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है ऑडियो पे। एंड यहाँ पर देखिए वॉल्यूम का ऑप्शन आ रहा है एंड स्प्लिट का ऑप्शन आ रहा है। तो आप यहाँ पर थोड़ा मूव करके स्प्लिट भी कर सकते हैं। एंड मैं तो अभी डिलीट करने जा रहा हूँ तो मैं डिलीट कर दूंगा इसको। अब मान लीजिए आपको वीडियो के बीच में म्यूज़िक वगैरह डालना है तो सबसे पहले आपको वहाँ चला जाना है जहाँ पर आपको म्यूज़िक या फिर कोई भी ऑडियो को डालना है। तो मान लीजिए मेरे को यहाँ से डालना है तो मैं सिंपली म्यूज़िक वाले रो पे क्लिक कर दूंगा, यानी इस रो पे क्लिक कर दूंगा एक बार। क्लिक करने के बाद वापस से सारा ऑप्शन आ जाएगा एंड आप यहाँ से डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं। एंड आप वीडियो पे कहीं पे भी होंगे वहाँ से आपका ऑडियो या म्यूज़िक ऐड हो जाएगा। अब देखिए यहाँ नीचे टी का आइकन बना हुआ है, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। तो बेसिकली ये टेक्स्ट एंड सबटाइटल्स डालने के लिए है। तो यहाँ पर अगर आप टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो बेसिक सा सबटाइटल डालने का लेआउट्स वगैरह आ जाएगा। तो अगर आपको थोड़ा अच्छा लेआउट चाहिए सबटाइटल्स का तो आप सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आप सबटाइटल टेम्पलेट्स पे क्लिक कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर टाइटल डालने के लिए इतने सारे लेआउट्स खुल गए। एंड यहाँ पर देखिए बहुत सारे कैटेगरीज के लेआउट्स है, subtitles, time, mark, bubble, messages, ऐसे बहुत सारे हैं। तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद ऐड कर लीजिए। तो ऐड करने के लिए आप सिंपली उस लेआउट पे क्लिक कर दीजिए, उसके बाद आपको टिक पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए ऐसा कुछ लेआउट आ गया। तो आप यहाँ पर स्क्रीन पे क्लिक करके एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग कि कहाँ आपको लेआउट को रखना है। अब मान लीजिए आपको एडिट करना है उसको, तो आप उस पर एक बार टैप कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर आपको लिखने का आ गया है। तो यहाँ पर मैं आप वीडियो का टाइटल लिख देता हूँ।
तो देखिए यहाँ पर मैं वीडियो का टाइटल लिख दिया हूँ एंड अगर आपको वापस से एडिट करना है तो आप सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर एडिट का ऑप्शन आ गया तो आप यहाँ पर एडिट पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपको थोड़ा बहुत एनिमेशंस ऐड करना है इस सबटाइटल में तो आप मोशन पे क्लिक करिए। तो यहाँ पर देखिए एनिमेशंस वगैरह आ गए तो आप यहाँ से कोई भी एक एनिमेशन लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर स्केल लगा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं स्केल पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। उसके नीचे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है tap to add sticker slash P I P P I P मतलब पिक्चर इन पिक्चर। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके वीडियो के ऊपर ही कोई और एक वीडियो चले या फोटो आ जाए तो आप यहाँ पर क्लिक करिए एंड यहाँ पर वीडियो या फोटो जो भी आपको सिलेक्ट करना है आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं एक वीडियो ही सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ आपको। तो इस वीडियो को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। तो प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद ऐड हो जाएगा। तो देखिए प्रोसेसिंग फिनिश हो चुका है। तो आप यहाँ पर इसे जूम करके यहाँ साइड में लगा सकते हैं। तो अगर आप कुछ भी स्क्रीन वगैरह शेयर कर रहे हैं एंड आप साथ ही साथ अपना वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आप पीआईपी मोड का हेल्प लेकर आप अपना वीडियो को और अच्छा बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दो वीडियो ऐड हो गए। तो देखिए यहाँ पर दोनों ही वीडियो अच्छी तरीके से प्ले हो रहे हैं। तो यहाँ पर मेरे को इस वीडियो का कोई ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर मैं इसको टैप करके डिलीट कर देता हूँ। अब नीचे देखिए यहाँ पर एक एफएक्स टूल करके है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर बहुत सारा विजुअल इफेक्ट्स आ जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर स्पिन इन स्पिन आउट ऐसा कुछ विजुअल इफेक्ट्स देखने को मिलेगा। तो ये मेरा नॉर्मल सा यूट्यूब वीडियो है, तो यहाँ पर मैं कुछ भी ऐड नहीं करता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्रॉस पे क्लिक करके छोड़ देता हूँ। अब अगर आप नीचे का हिस्सा थोड़ा सा स्लाइड करते हैं तो यहाँ पर देखिए वॉल्यूम का ऑप्शन आ रहा है। तो बेसिकली यहाँ से आप वीडियो का वॉल्यूम वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्रॉप लिखा हुआ है, तो इस टूल के हेल्प से आप वीडियो को क्रॉप कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जूम करके आप वीडियो को ऐसे क्रॉप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं टिक कर देता हूँ, तो देखिए मेरा वीडियो क्रॉप हो चुका है। तो मान लीजिए आप कोई गलती कर देते हैं, जैसे कि मैं अभी क्रॉप कर दिया एंड मैं चाहता हूँ कि वापस से मेरा वीडियो वैसा ही हो जाए जैसे क्रॉप करने से पहले था। तो यहाँ पर मैं इस एरो पे क्लिक करूँगा तो क्रॉप हट जाएगा, यानी कि आपका पीछे एक बैक स्टेप पे चला जाता है। एंड अगर आपको एक स्टेप आगे बढ़ना है तो आप यहाँ पर उसके साइड पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं ऐसे ही रहने देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इनपुट टाइटल लिखा हुआ है एक स्लाइड में, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ये स्लाइड बना रहता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जाके इसको सिलेक्ट करना है एंड डिलीट कर देना है। अगर आप प्लस पे क्लिक कर देते हैं तो आप यहाँ से कोई भी वीडियो, फोटो या फिर सबटाइटल्स इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे को कुछ नहीं करना है तो मैं यहाँ पर कैंसिल कर देता हूँ। अब मान लीजिए आपका पूरा एडिटिंग हो चुका है तो आप यहाँ से सेव भी कर सकते हैं एंड एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो अगर आपको बाद में एक्सपोर्ट करना है तो आप सेव करके रख दीजिए एंड अगर आपको उसी टाइम एक्सपोर्ट करना है तो आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करिए एंड आपके वीडियो का जो भी रिजोल्यूशन है आप सिलेक्ट कर लीजिए यहाँ से। इन केस अगर आपको अपना वीडियो का रिजोल्यूशन नहीं पता है तो आप यहाँ पर एक्सपोर्ट ओरिजिनल पे टिक कर दीजिए एंड यहाँ पर नीचे पे टिक का ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुका है, तो आपको सिंपली सेव टू एल्बम पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आप गैलरी में जाके देखिए तो देखिए यहाँ पर वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है एंड सेव हो चुका है आपके गैलरी में। तो वीडियो यहीं पर एंड होता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।